शेरू का बैंट बजने वाला है शेरू अपने नाना के घर गया था और जिद्ध पर अढ़ गया मुझे बाहर घूमने जाना है नाना बोले बेटा, सुबह निकल जाना लेकिन शेरू नाना की बाद माने बिना अकेला चला गया और बड़े मजे से बाहर घूम रहा था कुछ दूर जाने के बाद शेरू की चीख निकल गई क्योंकि एक सफेद साडी वाली औरत शेरू की तरफ दोड़ती हुई आ रही थी शेरू डर कर भागने लगा रास्ते में शेरू की मुलाकात अपने नाना से होती है नाना ने पूछा शेरू बेटा क्या बात है तो शेरू ने कहा एक औरत मुझे पकड़ने के लिए मेरे पीछे आ रही है तो नाना ने कहा बेटा तुम घर जाओ मैं देख कर आऊंगा शेरू घर आने लगा जैसे ही उसने घर का दर्वाजा खोला तो उसके होश उड़ गए क्योंकि उसके नाना तो बाहर गए ही नहीं और घर पर टीवी देख रहे थे वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और सबस्क्राइब जरूर करें और हाँ कमेंट में बताएं फिर बाहर नाना की जगह कौन था?